मन के अंदर भ्रम होता है याद करिए इस पूरे विश्व में सबसे बड़ा रणक्षेत्र कोई है जहां सबसे बड़ा दुन्दुविनाद हुआ था वो कुरुक्षेत्र है कुरुक्षेत्र में अर्जुन के मन के अंदर संसय था कि मुझे लड़ना है या नहीं लड़ना है तो कृष्ण ने उनके रत को बीच में स्थापित करके कहा था कि देख एक तरफ न्याए है और एक तरफ अन्याए है लड़ना है और अन्याए को समप्त करना है और न्याय और धर्म के साथ खड़ा होना है आज मैं सबसे अपील करता हूँ चाहे वो political party हो चाहे वो आम नागरिक हो चाहे वो संगठन हो, संस्ता हो NGO हो, चाहे वो news channel हो क्योंकि सभी news channel हमारे लिए बराबर है सबसे यह अपील है कि रणक्षेत्र के मध्यमे खड़े होकर ध्यान से देखें कि सत्य किस तरफ है being neutral is to be with truth being neutral does not mean to shun the truth and not show the truth to stand with the truth is neutrality so please let's stand with the truth बंदुगन बहुत सारे उदाहन है यह Hitler और Mussolini की बात करते है यह हमारे प्रदान मंत्री को गाली देते है आए दिन प्रदान मंत्री के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उनको हिटलर शाह कहा जाता है आज आप बताईए हिटलर शाही क्या है घर से घसीट कर किसी व्यक्ति को ले जाना उनकी पत्नी और उनके एक माइनर बच्चे के साथ जिस प्रकार का वेवार किया गया है वो वेवार करना एक केश जो बंद हो गया है उस केश को पुना कोल देना ये कहां का लोकतंत्र है COVID छल रहा है the pandemic is written large in the world populace across the globe the pandemic is speaking for itself mankind is not only fighting but fighting gravely against this pandemic and during this pandemic we have a government in Maharashtra which is arresting journalists not of any particular channel but across channels those who have questioned the Maharashtra government on its fallacies in conducting itself during the COVID pandemic जिनोंने भी जिस भी जर्नलिस्त ने या जिस भी आम आदमी ने सवाल उठाया है COVID को लेकर उनके साथ जिस प्रकार का वेवार किया गया है महारास्टर में जिस प्रकार से Congress की सरकार ने Sonia Sena ने उसे गिरफतार किया है ये धिकार योग्य है और बंदुगण मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा और एक डेट भी बताता हूं वो डेट है 2019 का है 13 मई 2019 एक आर्टिकल लिखा गया था क्यूंकि आप कहेंगे हम केवल एक चैनल के लिए खड़े नहीं बंदुगण यहां बैठा एक एक चैनल के साथ हम खड़े इसलिए मैं 13 मई 2019 में इंडियन एक्सप्रेस में एक आर्टिकल लिखा गया था निरुपमा सुब्रमन्यन द्वारा और वो विशय था इंडियन एक्सप्रेस का ही और आर्टिकल का हेडलाइन था राजीव गांधी's infamous holiday उसका हेडलाइन था वट विंडिक्टिव राजीव गांधी डिद आफ्टर इंडियन एक्सप्रेस कवर्ड दे स्टोरी ओफ इस आई एनस विरात वेकेशन आपको याद है जब राजीव गांधी प्रदान मंत्री थे और आई एनस विरात के ऊपर foreigners को लेकर वेकेशन पे निकल गए थे लक्षदीप के लिए उस विशे में आप सभी के चैनल ने इसको दिखाया था आदरनिय प्रदान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी ने भी इस विशे पर बताया था उस समय राजीव गांधी इस हद तक गए थे कि जुलाई 1988 में राजीव गांधी इंट्रदूस्ट ड्रेकोनियन बिल दे डिफामेशन बिल मीडिया के लिए डिफामेशन बिल आया गया था कि कोई भी प्रदान मंत्री के खिलाफ कुछ लिखनी सकता है ये तो धन्य है उस समय मीडिया युनाइट थी यूर आल युनाइटेड यू स्टूद दे ग्राउंड यू फ़ट अगेंस यू फ़ट अगेंस वेलिएंटली अगेंस दी सप्रेशन अफ मीडिया और यू केम आउट विक्टोरियस आप जीत के आए और वो बिल को राजीव गांधी को विड्रॉ करना पड़ा मैं दो लाइन जो इंडियन एक्स्प्रेस ने दो हजार उन्नीस में लिखा था वो पढ़के बताता हूं कि किस प्रकार इंडियन एक्स्प्रेस के उपर अन्याए किया गया था and she writes for those of us present in the office that day the manner in which hundreds of armed CRPF and Delhi police personnel took a position inside and outside the Delhi office of Indian Express seemed way out of the proportion for a tax evasion case Indian Express के office को घेर लिया गया था और इस प्रकार से आक्रमन किया गया था मानो Indian Express का office नहीं ये गोएंका जी का office नहीं आज गोएंका जी के नाम पर award मिलता है हम सब देश के राष्ट्रप्रती प्रधान मंत्री सम्मान के लिए खड़े होते हैं रामनात गोएंका जी के नाम पर वो इतना बड़ा स्थान है इतने बड़े पत्रकार जगत के Indian Express के साथ राजीव गांधी ने क्या किया था यह निरुपमाजी लिखती है कि रेड करा दिया था असीम त्रिवेदी यह आपको याद होगा एक काटूनिस्ट ने जब काटून बनाये थे अन्ना हजारे के समय उसके साथ क्या हुआ यह बताने की अवश्यक्ता नहीं है हजारों ऐसे उदाहरण है Who brought the emergency into this country? आपातकाल को किस ने जन्म दिया? आपातकाल के समय बिजली काट दी गई रात को Times of India के यहाँ पत्रकार बैठे हैं बहादूर साह जफर रोड में उनका head office है अगर मुझे अच्छे से याद है तो बिजली काट दी गई थी ताकि Times of India का headlines न चप सके Times of India अपनी headline न चप सके और वो उनकी printing press बंद हो जाए पंजाब केसरी आज हमारे बीच अश्विनी चोपडा जी नहीं है हमारे सांसद रह चुके अश्विनी चोपडा जी ने मुझे बताया है मेरे मित्र थे मेरे बड़े भाई थे उन्होंने मुझे बताया है किस प्रकार का emergency के समय एक एक पत्रकार जो यहां बैठा है चाहे वो इंडिया टुडे हो चाहे वो Times of India हो चाहे वो Punjab केषरी हो चाहे वो नभारत Times हो चाहे वो भासकर हो चाहे वो जागरण हो सभी ने आपातकाल के समय जो सहा है उसके लिए उनकी पत्रकारिता को salute है हजारो पत्रकार एरेस्ट हुए हजारो लाखो भारती एरेस्ट हुए I call upon the Indians let not this kind of mafya raja descend upon any state in India which is governed by the mafiaso of Italy यह जो mafiaso raja है Italian में mafiaso कहते है वहाँ से mafya शब्द आया है जिस भी raja में यह Italian सरकारे चल रही है वहाँ पर इस प्रकार की गिरफतारी ना हो घसीट करके किसी पत्रकार को बाहर ना निकाला जाए इसके लिए हम लामबंद होकर खड़े हो यही हमारी पुकार है बंदुगन अर्नब गोस्वामी जी के साथ आज जो हुआ है यह पत्रकारिता के जगत के लिए एक काला दिन है उनके माइनर बेटे के उपर एटेक करना उनके घर में से उनको घसीट कर ले जाना और वह भी एक ऐसे केस में जिसको 2018 में क्लोजर मिल गया था ते कलेस विच वस क्लोज़ड इन 2018 मैं आप से सवाल पूछता हूँ अगर आज हम एक जूट नहीं होंगे तो कल बारी हमारी है इसलिए हमें न्यूट्रालिटी के नाम पर युद्ध्ध्शेत्र के बीच में खड़े होकर देखना ही नहीं है या युद्धक्षित्र के बीच में खड़े होकर न्याय धर्म की तरफ देखना है और अधर्म और अन्याय को त्यज देना है इस विशह में आप सोचिए हम सोचें देश्वासी सोचें बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आभार